इस ग्रूप के पास कितने इस ग्रूप के पास कितने इस ग्रूप के जिलो सब ग्रूप से और सीलो 7 सब ग्रूप से हैं धुक्त यहां पर हम सबसे पहले क्या करेंगे इस 175 यानि ग्रूप के और अर्डर का प्राइम फैक्टराईजेशन करेंगे क्या हो जाएगा 5 इंटो 5 इंटो 7 exponential form में लिखेंगे तो 5 square इंटो 7 इससे हमें क्या पता चलता है इससे पता चलता है कि इस group के पास 05 subgroups हैं और 07 subgroups हैं ठीक है लेकिन इसके पास 03 subgroups नहीं है ठीक है इसलिए हम क्या कहेंगे जी हैज नो सीलो 3 subgroup अब हम यहाँ पता करते हैं कि सीलो 5 subgroups की संख्या कितनी है और सीलो 7 subgroups की संख्या कितनी है नहीं लिखेंगे नंबर अफ सीलो 5 subgroups is equal to क्या हो जाएगा ठार्ड सीलो थिरूम के नुशार 1 प्लस 5 के जो की किसे डिवाइड करेगा या तो group के order को डिवाइड करें या नहीं तो किस number को डिवाइड करें 7 को डिवाइड करें हम group के order को नहीं लेकर 7 को लेते हैं इससे हमें बहुत जल्दी पता चल जाता है इसका value क्या क्या होगा तो यहां पर के का value अगर 0 लेते हैं तो यहां क्या प्राप्त होता है 1 से 7 डिवाइड हो जाता है इसलिए पहला value हुआ और कोई value जैसे 1 लेते हैं तो 5 इंटु 1 1 5 प्लस 1 6 6 से 7 डिवाइड नहीं होगा 5 इंटु 2 10 10 प्लस 1 11 11 से 7 डिवाइड नहीं होगा इस्तर से यहां पर अब सभी नंबर क्या होंगे 7 से बड़े ही प्राप्त होंगे जो की 7 को डिवाइड नहीं करेगा इसलिए यहां पर 6 लो 5 सब ग्रूप कितने हैं 1 है अब हम पता करते हैं नंबर आफ सीलो सेवन सब ग्रूप यह भी इसी तरह से 1 प्लस सेवन के जो की डिवाइड करता है किसको तो यहां पर अगर हम सीलो सेवन सब ग्रूप की बात कर रहे हैं तो वह किसे डिवाइड करेगा 5 इसको यानि कि 25 25 तो यहां क्या हो जाएगा के की जगा 0 लेने पर यहां 1 125 पर डिवाइड करता है तो वह न आ जाएगा और उसके बार हमें और कोई नंबर यहां पर आप नहीं होगा अगर टू लेते हैं 14 14 15 से यह डिवाइड नहीं होगा 3 लेते हैं 21 प्लस 1 22 डिवाइड नहीं होगा फोल लेते हैं 28 प्लस 1 अब तो डिवाइड होगा ही नहीं क्योंकि 25 से बड़ा नम बढ़ा रहा है तो इसलिए हम यहां क्या देख रहे हैं कि Celo 7 सब ग्रूप कितने है यह दोनों ही सब ग्रूप कितने है वह यह यानि दोनों यूनिक सब ग्रूप है ठीक है लेत जीवी अग्रूप ऑफ ओडर 54 वह मैनी Celo 3 सब ग्रूप Celo 2 सब ग्रूप Celo 5 सब ग्रूप कैंग जीवी रिजन्स पर यूर आंसर्स यहां पर कह रहा है मालने कि जी एक ग्रूप है जिसका ओडर 54 है तब इस ग्रूप के पास कितने Celo 3 सब ग्रूप है Celo 2 सब ग्रूप है तो इसके लिए हम सब से पहले इस ग्रूप के ओर्डर का प्राइम फेक्टरा येशन करते हैं 3 x 3 x 3 x 2 exponential form में लिखेंगे 3 cube x 2 तो इससे में क्या पता चलता है कि इस ग्रूप के पास Celo 3 सब ग्रूप है और Celo 2 सब ग्रूप है दो ही परकार के Celo P सब ग्रूप है इस दिए question में जो पूछा गिया है कि Celo 5 सब ग्रूप कितने हैं हम क्या कहेंगे कि इसमें Celo 5 सब ग्रूप नहीं है इस ग्रूप के पास Celo 5 सब ग्रूप नहीं है लिखेंगे G has 9 Celo 5 सब ग्रूप यहां पर अगर prime vector के रूप में 5 भी रहता तब हम कहते हैं कि इसके पास Celo 5 सब ग्रूप है यहां prime factor के रूप में जो जो number है हमें वही Celo P सबग्रूप के रूप में प्राप्त होते है इसके बाद हम पता करता है कि Celo 3 सबग्रूप कितने है Number of Celo सब गुरूप्स इस इक्वल टू किया वन प्लस थ्री वन प्लस थ्री के विच डिवाइट्स किसको तो टू को ठीक है तो यहां में क्या रिजल्ट प्राप्थ होगा हमें रिजल्ट के रूप में सिर्फ वन ही प्राप्थ होगा क्योंकि जिसे के का वैलू जिरो लेते हैं तो थ्री इंटू जिरो प्लस वन वन से टू डिवाइट हो जाएगा अब ज़्यादी हम वन लेते हैं तो थ्री इंटू वन त्री प्लस वन फोर से टू डिवाइट कि लो कि तू कि सब गुरूप्स इस इकॉल टू क्या हो जाएगा वन प्लस टू के विच डिवाइट्स क्या चिसको थ्री क्यूब यानि ट्वेंटी सेवर तो इसका वैडियू हमें क्या क्या प्राप्त होगा प्रहगा तो वन प्राप्त होगा फिर जाकर थी प्राप्त होगा फिर जाकर नाइन प्राप्त होगा और लास्ट में क्या प्राप्त होगा 27 यानि कि सीलो टू सब गुरूप्स या तो एक या तीन या नौ या 27 हो सकते हैं ठीक है Let G be a group of order 48 with 3 CO2 subgroups So that the intersection of any 2 CO2 subgroups is a subgroup of order 8 यहां कह रहा है मान लें कि G एक group है जिसका order 48 है और जिसके पास 3 CO2 subgroups हैं तो सित किजिए कि कोई भी 2 CO2 subgroups का intersection एक ऐसा subgroup होता है जिसका order 8 होता है ठीक है तो हम इसे कैसे सो करेंगे हम यहां सबसे पहले मान लेते हैं कि H1, H2 और H3 G के 3 distinct CO2 subgroup है let H1, H2, H2 and H3 are 3 distinct Celo to subgroups of group G अब हम यहां पर यह पता कर लेते हैं कि यह 3 CO2 subgroups का order क्या है आ लिखेंगे order of H1 is equal to order of H2 is equal to order of S थे तीनों का order समान है तो order कैसे निकलेगा चुकि स्टीलों 2 subgroups का order निकालना जा रहे हैं तो यह हमें इसके लिए हमें देखना होगा कि 48 को अगर हम यहां पर इसका प्राइम factorization करते हैं 48 का प्राइम factorization करते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है 2 to the power 4 into 3 तो सीलो 2 subgroups के order हमें यहां पर क्या इससे क्या पता चलता है 2 to the power 4 ठीक है is equal to 16 प्राइम factorization करने पर यहां पर 2 का जो power है वही शीलो 2 subgroups का order हो जाएगा तो इस तरह से तीनो शीलो 2 subgroups का order क्या है 16 है लेकिन यह तीनों ही distinct है यानि कि तीनों के elements अलग अलग है अब हम यहां पर मांग लेते हैं let i j belongs to the set whose elements are 1, 2 and 3 and i is not equal to 0 then order of h i intersection h j यानि कोई भी तो subgroup के छीलो 2 subgroup के intersection का order क्या होगा 16 को divide करने वाला number 1, 2, 4, 8 या 16 इन ही में से कोई एक हो सकता है लेकिन हमें क्या सूब करना है कि इसका order जो है क्या होगा सिर्फ और सिर्फ 8 होगा ठीक है तो इसके लिए हम यहां पर लेकर चलते हैं जब order of when order of h i intersection h j is equal to 1 जदी कोई भी तो उस चीलो 2 subgroup के intersection का order 1 हो तो उस स्थिती में यहां पर order of h i into h j हमें क्या मिलता है formula के अनुसार order of h i into order of h j by order of h i intersection h j तो is equal to मतलब h1 h2 h3 यहां i की जगा 1 लेते हैं j की जगा 2 लेते हैं हमेशा ही यह दोनों अलग-अलग लेना है तो चाहे h1 के हैं चाहे h2 के हैं सभी का order का है 16 ही है और यहां पर sorry h1 order of h i intersection intersection यहां लेना है ठीक है तो h i intersection h j क्या मान के चल रहे हैं 1 तो is equal to में क्या प्राप्त होगा 256 तो यह क्या है ग्रूप के order से यह ज्यादा है क्योंकि संभब नहीं है when order of h i intersection h j is equal to अब क्या लेते हैं 2 उस इस्थिती में order of h i h j into h j निकालते हैं क्या हो जाएगा इसी फॉर्मूला पर बठाएंगे 16 into 16 by order of h i intersection h j क्या हो गया 2, 2 से 8 times ने cancel हो जाएगा तो 128 यह भी क्या है ग्रूप के order से बड़ा है इसलिए यह भी संभब नहीं है अब यहाँ पर when order of h i intersection h j क्या लेकर चलते हैं 4 तो उस इस्थिती में order of h i into h j इसका भी मान क्या आना चाहिए 16 into 16 by 4, 4 से 4 times ने cancel हो गया तो यह क्या हो जाएगा 64 यह भी क्या है ग्रूप के order से अधिक है इसलिए h i intersection h j का order 4 नहीं हो सकता है फिर यहाँ पर when order of h i intersection h j is equal to 8 लेते हैं तो यहाँ पर order of h i into h j is equal to क्या मिलता है 16 into 16 by 8, 8 से 2 times ने cancel हो गया तो 32 यह क्या है ग्रूप के order से इसका order छोटा है greater than 32 order of group यहाँ लिखें यह वैन order of h i intersection h j is equal to 16 तब क्या होता है order of h i into h j is equal to 16 into 16 by 16 तो is equal to 16 लेकिन इस स्थिती में क्या हो जाता है h i और h j दोनों बिल्कुल समान हो जाएंगे जबकि यहाँ पर क्या है h i और h j दोनों distinct silo two subgroups है तो यहाँ लिखेंगे which is not possible because in this case h i and h j will be the same subgroups but h i h i and h j are distinct subgroups क्योंकि पहले ही दिया हुआ है कि h i और h j क्या है distinct subgroup silo two subgroup है इसे लिए h one intersection h j का order 16 नहीं हो सकता है तो इस तरह से हम क्या देखते हैं कि सिर्फ और सिर्फ क्या हो सकता है 8 हो सकता है तो यहां लिखेंगे therefore अचिक्द की लिखेंगे लिखेंगे and si अबसे लिखेंगे सब को सकता है लिखेंगे लिखेंगे is a subgroup of order 8 okay students thanks for watch you